जब हम पार्ट्स ऑफ होल के चार्ट्स की बात करते हैं तो हमारे पास कई किस्म के चार्ट्स होते हैं, जिसमें कि एक है pie chart, second one is called आपका donut chart, and there is another one जिसको हम treemap बोलते हैं, दैट्स द थर्ड चार्ट। इस लेक्चर के अंदर आपको मैं वही बनाना सिखाऊंगा यूजिंग Power BI. मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल है, मैं आपको Power BI सिखा रहा हूँ। आप सीख रहे हैं ना? Okay, let's jump into it. ये हमारे पास इस तरीके से मैंने फिफ्थ treemap का जो अपने पास एक प्लॉट है उसे मैंने बना लिया हुआ है ऑलरेडी, प्लस पे बटन पे क्लिक करके, और यहाँ पे आप देखेंगे कि हमारे पास treemap यहाँ पे मौजूद है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये मेरे पास treemap आ गया। और जैसे मेरे पास treemap आया, on right side you can see कि हमारे पास कैटेगरी हैं, डिटेल्स हैं, वैल्यूज़ हैं, टूल टिप्स हैं। मैं यहाँ पे कैटेगरीज के अंदर डे को रखता हूँ और वैल्यू के अंदर मैं रखता हूँ टिप को, कि किस दिन कितनी ज़्यादा टिप मिली है। तो जैसे मैंने वैल्यूज़ और डे को यहाँ पे रखा, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सैटरडे को हमारे पास 260 की टिप है, तो 260.40। संडे को हमारे पास 247 की है। थर्ड वन इज़ आपका Thursday and fourth one is Friday. So you can see के portion wise and sequence wise आपकी सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे मैप हो चुकी हैं और ये होल बाय टोटल आपको बताता है। अगर आप तसव्वुर करें कि 4 दिन की आपकी टोटल सेल जो है वो ये पूरा बॉक्स है, तो उस बॉक्स के अंदर पार्ट्स ऑफ होल इस तरीके से बताया जा सकता है। इसकी एक और मिसाल मैं आपको देता हूँ कि यहाँ पे अगर आप क्लिक करें तो यहाँ से आपको अंदाज़ा होगा मेल वर्सेस फीमेल सेल आपकी कितनी है, ठीक है। और अगर आप डिटेल के बाद यहाँ पे अगर आप गौर करें, आपके पास दो किस्म का डेटा आप शो हो रहा है। पहला आपके पास शो हो रहा है कैटेगरी डे का, दूसरी डिटेल जो है वो सेक्स वाइज है, फिर आपके पास value sum of the tip है। अब अगर आप गौर करें तो सैटरडे को मेल ने कितना पे किया और फीमेल ने कितना किया, ये दो हमारे पास सेपरेट विंडोज़ ओपन हो गई हैं। संडे को मेल ने कितना किया, फीमेल ने कितना किया, ये हमारे पास सेपरेट विंडोज़ ओपन हो गई हैं। अगर मैं इसको थोड़ा सा इस तरीके से स्ट्रेच करूं, थर्सडे को हमारे पास मेल एंड फीमेल आ गया एंड फ्राइडे को मेल वर्सेस फीमेल आ गया। So this is how you can actually generate a kind of detailed plot. और अब इसको अगर मैं यहाँ पे मेल और फीमेल की बजाय स्मोकर पे क्लिक करता हूँ, नाउ यू विल सी कि हमारे पास अगर दो categories हैं तो you can actually create these kind of tables. For example मैं यहाँ पे स्मोकर की बजाय इस स्मोकर को डिटेल में उठा के ले आता हूँ एंड नाउ यू सी कि अगर कोई स्मोकर नहीं है तो उसने कितना पे किया, कोई स्मोकर है तो उसने कितना किया। संडे को आप देख सकते हैं कि नॉन स्मोकर्स ने ज़्यादा पे किया है और स्मोकर्स ने कम पे किया है। On the other side here you can also see on Thursday कि नॉन स्मोकर ने ज़्यादा पे किया, स्मोकर ने कम किया है। फिर इसी तरीके से आगे। सो आप यहाँ से ट्रेंड निकाल सकते हैं कि कौन से लोग ज़्यादा टिप देते हैं, लड़कियाँ ज़्यादा टिप देती हैं कि लड़के, या स्मोकर ज़्यादा टिप देते हैं या नॉन स्मोकर देते हैं। So this is how you can create a treemap. इसको treemap बोला जाता है and you can create easily by clicking here. एक और चीज़ मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ, अक्सर औकात जब भी आप कोई प्लॉट बना रहे होते हैं सो आप उस प्लॉट को चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप देखें तो मेरे पास treemap आ रहा है, मैं अगर इसको डोनट चार्ट पे क्लिक करूँगा तो मेरे पास डोनट आ जाएगा उसी चीज़ का।
और अगर मैं इसको पाई चार्ट पे क्लिक करूंगा तो मेरे पास पाई चार्ट आ जाएगा। And this is how you can inter convert different kind of plots. यहाँ तक आपको क्लियर हो गया तो that's good. Like, share and subscribe this video. Next video के अंदर, नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मैं आपको मिलता हूँ। अपना ख्याल रखें।